एहम्दाबाद वासियों को पीम मोदी आज सौगात देने वाले हैं साबर मती नदी पर बने गा अटल बृज जिसका शुभारम प्रधान मंत्री आज करेंगे दो दिवस्य दौरे पर प्रधान मंत्री रहेंगे एहम्दाबाद आपको बता दे कि एहमदाबाद को अटर ब्रिज का तौफा प्रधान मंत्री देने वाले हैं। साबरमती रिवर फ्रेंट पर आयोजित खादी उत्सप और खादी उत्सप को प्रधान मंत्री संबोधित करेंगे। बताएं कि 300 मीटर लंबा और बीच में 14 मीटर चोड़ा फुल होगा। करेंगे। इसका नाम पूर्ध प्रधान मंत्री अतर ब्यारी बाच्पे के नाम पर रखा गया है। आकर्शक डिजाइन और एल्टीजी लाइटिंग वाला ये प्रतिश्चित पुल लगभर लगभर 300 मीटर लंबा और बीच में 14 मीटर चोड़ा है। नदी के पक्षमी चोर पर फुलों के बगीचे और फूर्वी पर आने वाले कला और संस्कृती केंडर को जोड़ता है। पैदल चलने वालों के अलाबा साइकल चलाने वाले भी इस पुल का उपियों कर सकेंगे। पुल को इस तरह से दिजाइन किया गया है कि लोग निचले और उपरी दोनों रास्तों से या फेर रिवर कंट के सहरगाह से संपर्क कर सकते। तो करीब 74 करोड 29 लाख रुपे की लागत सी ये पुल बनकर तयार हुआ है। इसका उधाटन प्रधान मंत्री आज करने वाले हैं और खासियत आप जान दीजे इस पुल की। पुल की जो लंबाई है दरसल वो 300 मीटर है और चोड़ाई 14 मीटर है। और अटल ब्रिज को एमदबाद के लिए टूरिस्ट स्पॉर्ट साबित ये होगा। बताएं कि ब्रिज को इंजीनिरिंग के चमत्तार के रूप में भी सदियों तक जाना जाएगा। इस तरीके से इसे तयार किया गया है। 300 मीटर लंबा ये पुल साबन मतीर वर्टरंट के फूर्व और पक्षिन को जोड़ेगा। 2600 मिटरिक टैम स्टील पाइट का उपियो किया गया है स्पुल को बनाने में। पुल की छत रंगीन और कपड़े से बनी हैं और रेली कांच और स्टेनलेस स्टील से बनी हुई है। तो ये खासियत है इस्पुल की जिसका उठाटन आज प्रधान मंत्री करने वाले हैं। एहमदा वासियों को आज बड़ी सौगात प्रधान मंत्री देने वाले हैं। अटल ब्रिज का तौफा दरसल मिलने वाला है। खासित हम आपको बता रहे हैं कि स्कूल की खासियत क्या है लोगों को कितनी इसे सुधा मिलने वाली है और साथी साथ ब्रेज को इंजिनिरिंग के चमतकार के रूप ले भी सब्यों तक जाना जाएगा और इस तरीके से इसको डिजाइन किया गया है बेहतर तरीके से इसको ब 29 लाख रुपे की लागत से बन कर ये पुल तयाग हुआ है पुल की जो लंबाई है 300 मीटर है और चोड़ाई 14 मीटर है तोटल ब्रिज को एहमदाबाद के लिए टूरिस्ट स्पॉर्ट ये साबित होगा वाजखादी उत्सब को प्रदान मंत्री नर्ण मोधी समबोधी करने वाले है